नमस्कार दोस्तों एंड हेलो एवरीवन, आशा कि आप सभी सुखी एवं स्वस्थ होंगे। एक छोटा सा बट जरूरी अपडेट है आप सबके लिए। पहले तो CGL 2021 के लिए है, जो कि जीएसटी में सिलेक्टेड candidates है, पीओ एग्जामिनर या इंस्पेक्टर या टीए, उन सबको पता भी चल गया होगा, बट फिर से एक बार हम आपको बता रहे हैं कि आपका लोकेशन तो आ गया है, डिफरेंट कैंडिडेट्स के नाम आ गए, जो भी जीएसटी इंस्पेक्टर सेलेक्ट हुए, जो भी उन्होंने प्रेफरेंस दिया था डिफरेंट जोन्स का, डिफरेंट सीसीएस का, उसके हिसाब से उनको सीसीएस मिल गए हैं। ठीक है, अब उनको इंस्पेक्टर को भी मिले हैं, उनको टीए को भी मिले हैं, आपके जो कैंडिडेट्स हैं, एग्जामिनर हैं, उन सबको मिल गए हैं। अब मेन पॉइंट ये आता है कि हवलदार जो है एमटीएस 2021 से, उनके बारे में क्या अपडेट है। तो एक छोटा सा अपडेट है, कोई ज़्यादा बड़ा अपडेट नहीं है, और उसमें यही बताया गया कि आपका लगभग कब तक आपकी ज्वाइनिंग हो सकती है। तो ये लेटर है सीबीआईसी का, एंड इसमें बताया गया है कि आपका जो एलोकेशन कर दिया गया है, ठीक है, ये इंटरनल लेटर है इनका, through CBIC website and CCS को ये भेजा गया है लेटर, और इसमें बताया गया है कि एलोकेशन कर दिया गया है, नेक्स्ट फाइव वर्किंग डेज में आप वहां से डोजियर इनके पिकअप कर लें, ठीक है, उसके बाद इनका आगे प्रोसेस स्टार्ट करें। काफी और बातें भी लिखी हैं कि डिफरेंट क्राइटेरिया फॉलो किए गए हैं एलोकेशन के लिए, एंड उसी के अकॉर्डिंग एलोकेशन किया गया है, एंड जो भी कैटेगरीज हैं उनको ध्यान में रखते हुए ही एलोकेशन हुआ है। अब एक और स्क्रीनशॉट है आपके, जिसमें बताया गया है कि जो हवलदार की पोस्ट है उसके लिए एलोकेशन कैसा चल रहा है, या डोजियर्स का प्रोसेस क्या चल रहा है, या क्या सीन है, कब तक ज्वाइनिंग आएगी। तो इस पूरे स्क्रीनशॉट में एक ही बात है कि 1223 जो कैंडिडेट्स हैं, डिफरेंट टीएज हैं, आपके पीओज हैं, एग्जामिनर्स हैं, इंस्पेक्टर्स हैं, उनका एलोकेशन हो गया है, और by the end of May ensure किया जाए कि उनका अपॉइंटमेंट लेटर बन जाए। नेक्स्ट रोजगार जो मेला है जून में होने वाला है, उसमें इनको लेटर्स मिलेंगे। वहीं एक पॉइंट ये भी है नीचे कि 50% जो हवलदार हैं 2021 के, उनके डोजर भी आ गए हैं, मतलब कि बाकी के डोजर अभी नहीं आए हैं, ठीक है। जैसे ही डोजर आते हैं उनका प्रोसेस शुरू किया जाए और जुलाई 2023 में उनको अपॉइंटमेंट दिया जाएगा, या तब तक रेडी रखें। बेसिकली जुलाई 2023 में ही पॉसिबिलिटीज बनती हैं। तो आशा कर सकते हैं कि जुलाई 2023 में आपको अपॉइंटमेंट लेटर देखने को मिलेंगे। काफी टाइम लगेगा, ऑलरेडी ऑलरेडी हो भी गया काफी टाइम, एंड थोड़ा टाइम और वेट करना होगा आपको। एक छोटा सा अपडेट और भी है आपके लिए कि CGL 2022 का रिजल्ट कब तक आ सकते हैं। तो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की तरफ से ये क्लियर नहीं करता वैसे तो कि CGL 2022 का रिजल्ट अभी आएगा, वैसे तो आने वाला है क्योंकि आपका प्रेफरेंस आप आज लास्ट डेट है शायद एक्सटेंशन के बाद भी, एंड इसमें डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में यही कहा गया है कि सीएचएसएल 2021 का रिजल्ट आ गया है, उससे पीएसए आने वाला है डिपार्टमेंट में, एंड उसके बाद CGL 2022 का रिजल्ट आने वाला है। आप तैयारी कर लीजिए अपॉइंटमेंट के लिए, ठीक है। डिफरेंट सर्कल्स जो अलॉट होंगे कैंडिडेट्स को, वहां पे ज्वाइनिंग के लिए तैयारी कर लीजिए। यही बात कही गई है इसमें। एंड डीपीसी वगैरह डिपार्टमेंट प्रमोशन कमेटी है, डीपीसी का मतलब हमारे यहाँ तो यही होता है, तो वो प्रोसेस अगर पूरा हो गया हो तो उसके बाद आपका ये सारे जो वैकेंसीज होंगी उस पर आपकी ज्वाइनिंग करा दी जाएगी। तो यही अपडेट है, ज़्यादा कुछ अपडेट नहीं है इस वीडियो में, बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड शेयर कर सकते हैं आप, चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन दबा लें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, till then stay safe, stay healthy, bye bye, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।